हेलो दोस्तों, in this session will be talking about the transport in plants का नेक्स्ट टॉपिक जो है अपना कि मिनरल का अपटेक किस तरीके से होता है और Minerals का ट्रांसपोर्ट किस तरीके से किया जाता है। देखो ध्यान से, अमेजिंग वीडियो के साथ कंसेप्ट हो जाएंगे क्रिस्टल क्लियर। चलो ओके, तो ध्यान से देखो यार, ये जो Minerals है हमने क्या देखा था, ये Minerals यार सॉइल में ज्यादा है, इनकी क्वांटिटी, मतलब मैं डेंसिटी वाइज पूछ रहा हूँ, मैं कॉन्सेंट्रेशन पूछ रहा हूँ, तो सॉइल में मिनरल ज़्यादा है, लेकिन बात करते हैं हम कॉन्सेंट्रेशन। कॉन्सेंट्रेशन मतलब क्या है, लीफ के यार ये जो रूट है, रूट का सेल कितना छोटू सा सेल है, छोटू सा, उसमें Minerals है। तो हम कहते हैं कि यार भाई रूट के पास जो सेल्स है उसमें concentration of mineral is more as compare to the concentration of mineral in the soil. और आपको तो पता है कि Minerals कितना ज़रूरी है प्लांट्स के लिए। हमने कई एग्जाम एंजाइम देखे, मैग्नीशियम देखा, हमने जिंक देखा, हमने कई Minerals न्यूट्रिशन चैप्टर में पढ़ेंगे कि यार इतने सारे Minerals हमें लगते हैं प्लांट के ग्रोथ के लिए। तो प्लांट यहाँ पे चाहता है कि भाई वो मिनरल को एब्जॉर्ब करे और मिनरल को ट्रांसपोर्ट करे, सही बात है। तो किस तरीके से वो एब्जॉर्ब करेगा, तो यहाँ पे हमने देखा कि सॉइल में concentration of mineral is, soil में concentration of mineral is less, सही बात, जबकि रूट्स में concentration of mineral is more, सही बात। मैं चाहता हूं कि मिनरल बाहर से अंदर आ जाए, तो कैसे आएगा यार, क्योंकि ये तो अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट हो गया, लेस टू मोर। अगर मैं अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट की अगर मैं बात करता हूं तो मुझे यहाँ पे एनर्जी लगानी पड़ेगी। तो दो चीजें हैं, एक चीज कि भाई ये आयन फॉर्म में है और दूसरा चीज है कि भाई ये सॉइल में कम भी है, इनके वजह से मेरे लिए मतलब प्लांट के लिए बड़े दिक्कत वाली बात है इनको एब्जॉर्ब करना, इसलिए यहाँ पे एनर्जी लगाई जाती है। तो यहाँ पे देखो उसने एनर्जी लगाई, यहाँ पे एनर्जी लगाई, तो यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे मिनरल का absorption हो गया, सही बात है, सही बात है। Minerals can not be passively absorb by the root, passively absorb नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चार्ज है, उनके ऊपर चार्ज है, इसके वजह से बड़ी दिक्कत वाली बात हो जाती है। न्यूट्रल रहता तो उसका ठीक से हैंडल भी कर लेते, ये तो चार्ज है। और हमने देखा है केमिस्ट्री में यहाँ पे प्लांट के सेल में कई सारे पंप काम करते हैं, जैसे सोडियम पोटेशियम पंप जो कि चार्जेबल पंप है। तो ये जो बिकॉज ऑफ वेरियस पंप इनका absorption करना बड़ी दिक्कत वाली बात है। Again the concentration of mineral in the soil, अभी हमने देखा कि सॉइल में कॉन्सेंट्रेशन जो मिनरल का है वो कम है यार, इसके वजह से उनको एब्जॉर्ब करना अपने आप में दिक्कत वाली बात है। इसलिए यहाँ पे क्या करते हैं प्लांट, उसको आयोनिक फॉर्म में ही तो एब्जॉर्ब करते हैं, लेकिन आयोनिक फॉर्म में एब्जॉर्ब करने के लिए अब एक्टिवली एनर्जी लगानी पड़ेगी। जैसे अभी हमने देखा कि हमने एनर्जी लगाई और against the concentration of gradient minerals को हमने एब्जॉर्ब किया, सही बात है। एंडोडर्मिस में अब तो आपको पता ही है, जैसे Minerals अंदर आ जाएंगे, मतलब सोलूट अंदर आ गया, सोलूट आ गया तो वाटर भी उसके साथ अंदर आ जाएगा और फिर रूट में से वाटर ट्रैवल करते हुए जाएगा।
रूट में से जब ट्रैवल कर गया तो वाटर के पास दो टाइप के पाथवेज है, एक है सिम्प्लास्ट, एक है एपोप्लास्ट। उसके बाद हमने ये भी देखा इसके प्रीवियस सेशन में कि एंडोडर्मिस में से सिम्प्लास्ट के थ्रू ही वाटर का मूवमेंट होता है। लेकिन ऐसा प्लांट ने क्यों किया कि भाई नहीं, एंडोडर्मिस से सिर्फ सिम्प्लास्ट के थ्रू ही वाटर का मूवमेंट होना चाहिए, इसलिए क्योंकि प्लांट ये इंश्योर कर रहा था कि जो चीजें वो ले रहा है वो ठीक से है या नहीं, मतलब एक टाइप से टोल नाका हो गया। सेल के अंदर से मिनरल जाएंगे तो उसको रेगुलेट कर, रेगुलेट करना प्लांट के लिए आसान हो जाता है, इसलिए प्लांट ने एंडोडर्मिस नाम का यहाँ पे टोल नाका लगाया है, जहां पे Minerals को सिम्प्लास्ट के थ्रू ही, एंडोडर्मिस मतलब सेल के अंदर से ही आगे जाना पॉसिबल है, उसके बाद ही जाइलम के पास जा सकते हैं। Minerals are translocated with water en masse in xylem and phloem. Minerals का ट्रांसपोर्ट जो होता है ये जाइलम में से भी होता है, फ्लोएम में से भी होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सही बात है, अलॉन्ग विद द वाटर होता है, राइट। अब यहाँ पे बात देखो ध्यान से सुनो, हमने तो ये देख लिया कि मिनरल का Absorption एक्टिवली हो चुका है, उसका अनलोडिंग जो है ये भी एक्टिवली होता है। यहाँ पे ये देखो मैंने मिनरल ट्रांसपोर्ट कर दिए रेड कलर वाले, वाटर के साथ ट्रांसपोर्ट कर दिए, ये जाइलम में से गए, वाटर के साथ गए। इसका अनलोडिंग भी एक्टिव और पैसिव है, मेनली एक्टिव है, सही बात है। अब मान लो यहाँ पे मिनरल को यूज कर लिया इस लीफ ने, सही बात है। अब धीरे धीरे लीफ जो है ये बुढ़ा हो गया, ओके राइट। अब यार इन Minerals का क्या करें, क्योंकि भाई Minerals को तो तुमने एनर्जी लेके यूज किया है और अब ये जो लीफ है ये तो नीचे गिरने वाला है, उसके साथ मिनरल का लॉस भी हो जाएगा, इसलिए प्लांट दिमाग लगाता है, टू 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 टू, प्लांट ने दिमाग लगाया है ना, एक आइडिया है मेरे पास। वो क्या करता है, इन Minerals को रीमोबिलाइज कर देता है, इन Minerals को रीमोबिलाइज कर देता है। ये देखो ये जो Minerals है यहां से लेकर वो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट उसने करा दिया, जो यंग लीफ थे उनके पास करा दिया, जो पुराना बुढ़ा वाला लीफ था वो नीचे अब गिर जाएगा, Minerals ट्रांसपोर्ट हो चुके हैं, सही बात। When the leaf becomes old, minerals ions are remobilized to a younger leaf, सही बात है, ओके। लेकिन अब कुछ कुछ Minerals कहते हैं यार मैं तो सेल का कंपोनेंट हूं, स्ट्रक्चरल कंपोनेंट। मतलब देखो आपके घर के जो दीवार है उसको तो आप मूव नहीं कर सकते, अगर आप घर चेंज करोगे तो घर में जो रखा हुआ सामान है उसको आप मूव कर सकते हो, लेकिन जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है उसको कैसे मूव करोगे, उसको नहीं मूव कर सकते। तो Minerals का भी ऐसे ही है, कुछ Minerals है जो रेडीली मोबिलाइज होते हैं, कुछ Minerals जो है बिल्कुल भी मोबिलाइज नहीं होते, जो कि स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है। नाइट्रोजन, पोटेशियम, फॉस्फोरस, एनपीके, एनपीके नापाक, ओके, एनपीके ये जो है रेडीली मोबिलाइज हो जाते हैं, जो पुराना बुढ़ा वाला लीफ था वहां से नए लीफ में चले जाएंगे, कोई बात नहीं है। जबकि element that are not readily mobilise, जो रेडीली मोबिलाइज नहीं होते, elements that are structural component of a cell like calcium, calcium pectate का डिपोजिट होता है सेल वॉल में, तो कैल्शियम हो गया, सल्फर, कई सारे, कई सारे प्रोटीन्स का स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है ये सल्फर।
ओके, तो कैल्शियम सल्फर इनका रीमोबिलाइजेशन नहीं होता, इनको यार ये लीफ के साथ नीचे चला जाएगा क्योंकि ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है। मैंने अभी कहा ना कि आप जब घर बदलते हो, ये जो घर बदल रहा था यहाँ से यहाँ, तो ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट नहीं था इसलिए बदल पाए। आपके घर की दीवारें थोड़ी ना लेके जाते हो, उनको रिमूव करना डिफिकल्ट है। ये जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है कैल्शियम सल्फर, सही बात है। Okay, nitrogen is mainly transported as organic form in the form of amino acid. हम नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी इसके बारे में बात करेंगे कि नाइट्रोजन से नाइट्रोजन फिक्स करने के बाद अमोनिया बनता है, अमोनिया टॉक्सिक होता है, तो ये प्लांट्स उसको अमाइनो एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। It is mainly transported as organic form in the form of amino acid. Phosphorus sulphurs they are transported as inorganic form like phosphate and sulphate, इस फॉर्म में इनका ट्रांसपोर्ट किया जाता है, सही बात है। ओके, NEET ट्वेंटी ट्वेंटी, NEET 2011 में पूछा गया था इसके ऊपर एमसीक्यू, है ना। NEET 2012 में पूछा गया था इसके ऊपर एमसीक्यू। अब यहाँ पे एक और टॉपिक आता है कि किसके डेफिशिएंसी सिम्टम्स यंगर लीफ में मिलते हैं, किसके डेफिशिएंसी सिम्टम्स नए लीफ में मिलते हैं, है ना, नए लीफ में मिलते हैं, किसके डेफिशिएंसी सिम्टम्स ओल्ड लीफ में मिलते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन यार उसके बारे में हम मिनरल न्यूट्रिशन में बात करेंगे, है ना, अभी बात करना ठीक नहीं रहेगा। तो यहाँ पे हमने देखा uptake of mineral ion, transport, transport proteins of endodermal cell are control point. हमने ये देखा एंडोडर्मिस में से सिम्प्लास्ट के थ्रू ही Minerals का वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है। तो सेल के अंदर से जब मिनरल जाएगा तो सेल डिसाइड कर सकता है इसको आगे भेजना है कि नहीं भेजना है, है ना। तो ओके, तो एंडो यहाँ पे ये बात कहेगी कि एंडोडर्मल सेल्स जो है ये चेक पॉइंट एज अ काम करते हैं। Minerals and are frequently remobilise, elements most readily mobilise are phosphorus, sulphur, nitrogen, potassium. यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे सल्फर तो यार मोबिलाइज एलिमेंट में दिखा दिया है, मैंने तो आपको इमोबिलाइज बताया क्योंकि वही सही है। ओके, फिर आप कहोगे NEET 2020 में तो सल्फर आंसर था, वो एक टाइप के लिए सही था, एनसीईआरटी के मिस्टेक है, एनसीईआरटी ने गलत दिया है। किसी भी बड़े लिटरेचर में ये आप देख लेना, इवन मिनरल न्यूट्रिशन में आप देख लेना तो आपको पता चल जाएगा कि सल्फर जो है ये नॉन मोबिलाइजेबल एलिमेंट है, मोबिलाइज करना उसके लिए पॉसिबल नहीं। Some elements that are structural components like calcium are not remobilise क्योंकि वो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स है। ओके दोस्तों, so that was all about this session. आपको टेलीग्राम चैनल पे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन टॉपिक के एमसीक्यूज मिल जाएंगे, उसको आपने अटेम्प्ट करना है, आपके कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग बनाना है। That was all about this session. Thank you so much दोस्तों, love you all, take care. Video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye bye, take care, bye bye.